कि अधिए वालकम बैक टू एक्सलें इंग्लिज क्राइट उच्छे लिए आज अब लोगे बहुत ही कमाल का और इंस्पारिंग स्टोई बताते हैं एक आदमी था उसका दो बच्चा था एक का नाम था मोनू एक का नाम था सोनू तो उसका जो पापा था मोनू सोनू का और बहुत बड़ा बिजनेस्मिन बना अब आदमी लोग यानि लोग पूछ रिए गाओं के लोग बोल रहे ऐसा क्यों तुम्हारा पापा एक सरावी है एक बाई सरावी बन गया दूसरा बाई बिजनेस्मिन बन गया ऐसा क्यों तो जो सरावी बन उसको पूचा कर बोले तुम्हारा inspiration कौन है। मतलग तुम्हेν inspiration कहां से मिलता है? आफे इस चीज़ के लिए ? मुझे inspiration रही मिलता है इस चीज़ के लिए? मैं बचपन से यही चीज़ देख रहा हूं.. कि मैरा पापा मैरे मामी को बहुत मारता है तो मैंने भी ठान लिया कि मैं बढ़ा हो के एक बहुत-बड़ा सराबी बनूगा तो दूसरा बच्चा को पुछा कि बोले तुम्हार पापा एक सराबी है और तुम बिजनेसमें कैसे बनो कैसे बने तो तुम्हें इंस्पारिंड कैसे इंस्पिरेशन जो कैसे मिला तो उसने बोला कि जो inspiration में मेरे पापा से मिला मेरे पापा से मिला क्योंकि मेरे पापा सरापी के आता था और मेरे ममी को बहुत मारता था तो मैंने सोचा कि मैं बड़ा हो करके एक बहुत बड़ा अमीर आदमी बनुगा और मेरे ममी को सारा खुशिया दूगा तो दोस्तों इस कहाने से में कमाल का सिख मिलता है, अगर हम लोग अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं, देखी बात यह है कि दोनों को मॉटिविशन मिल जाता, दोनों ही इंस्पायर होते थे, लेकिन एक पॉजिटिव सोचा और एक नेगेटिव लिया, मतलब एक जो है स इस तरह से देखते हैं हो, ऐसा ही होता है अगर मालिए आप बलेक कलर का चस्मा पेहनेंगी और कोई छीज दिखेगा, अगर कोई चीज को बמצ लू कलर के चस्मा पेहनेंगो और देखेंग तो बू दिखेगा, तो सबसे पहली बात कि अपना एटिटीविट को चैंज केज thank you so much for watching this video अगर आपो ये विडियो अच्छा लगा please like this video and do start this video with your friends thank you so much have a nice day